दोस्तों, सत श्री अकाल, नमस्कार, सलाम। दोस्तों, Portugal की TRC छः से बारह महीने में मिलती है और हमने तीन से छः टैक्स भरने हैं और हमको जो है टेम्प्रेरी रेजिडेंस कार्ड Portugal का मिल जाएगा। आज हम इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, इससे पहले कि आज की वीडियो मैं स्टार्ट करूं, आप सब लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि हमारा एक Portugal का ग्रुप है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर हो सके तो ज़रूर ग्रुप को ज्वाइन करें ताकि कोई भी Portugal के रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन जो है वो मैं उसी ग्रुप में शेयर करता हूँ। अक्सर मैं जॉब्स के रिगार्डिंग भी अपने ग्रुप में शेयर करता हूँ, इंग्लिश स्पीकिंग जॉब्स कहाँ कहाँ अवेलेबल है Portugal में, ताकि आप लोग अप्लाई कर सकें। और अगर हमारे किसी भाई के पास रहने के लिए जगह है, वो किसी को अपने साथ रख सकते हैं, तो ज़रूर दोस्तों ग्रुप में शेयर किया करें। और अगर आ, किसी के पास पॉसिबिलिटी है कि वो किसी को जॉब दिलवा सके तो वो भी ज़रूर आप ग्रुप में मेंशन किया करें दोस्तों। और इसके अलावा हमारा एक इमिग्रेशन का पेज भी है फेसबुक के अंदर, जहां पर यूरोप के अंदर कौन कौन सी कंट्रीज़ ओपन है और कहां पर आप लीगली ट्रैवल कर सकते हैं अपनी कंट्रीज़ से, उसकी सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो मैं उस पेज के अंदर शेयर करता हूं दोस्तों। और इसके अलावा दोस्तों, अगर आप लोग मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं, आप लोगों के कोई सवाल हैं, मुझसे पूछना चाहते हैं, मेरी कोई हेल्प चाहते हैं, तो आप मुझे मैसेंजर के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं और इंस्टाग्राम के थ्रू भी मैं अवेलेबल हूं। आप लोगों को वीडियो के के अंदर एक लिंक, एक बार कोड शो हो रहा होगा, आप उसे अगर स्कैन करेंगे अपने Instagram account से तो आपको वो मेरे अकाउंट की ओर डायरेक्ट कर देगा। और इसके अलावा दोस्तों आ, मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर भी आ, हमारा फेसबुक और इंस्टाग्राम के जो लिंक है वो मैंने शेयर किए हुए हैं। आप चाहें तो मुझे ज़रूर फॉलो करें। अगर आपके कोई सवाल है, मैं पूरी कोशिश करूंगा उन सवालों के सही जवाब देने की। और दोस्तों लगभग 16 से 17 अगस्त तक सेफ ने फर्स्ट ईमेल सेंड कर दी है एक्सेप्टेंस की, जिनकी फ़ाइल 2020 में लॉक हुई थी उन लोगों को फर्स्ट ईमेल मेरा ख्याल अब तक आ चुकी होगी। और दोस्तों, अपने जहन में ये बात रखें कि जो फर्स्ट ईमेल है वो ऑटोमेटिक, ऑटो जनरेटेड या ऑटोमेटिकली कंप्यूटर नहीं सेंड करता है, वो इमिग्रेशन ऑफिसर सेंड करता है। तो अक्सर ऐसा देखा गया है कि जिन लोगों की सतारह या सेम डे को फाइल लॉक हुई थी उनमें से कईयों को जो ईमेल आ चुकी होती है और कईयों को अभी तक नहीं आई होती है, जिसका मतलब ये नहीं कि कोई प्रॉब्लम है। इमिग्रेशन ऑफिसर को हो सकता है और टाइम चाहिए होगा तो वो कुछ दिनों बाद आपको जो है एक्सेप्टेंस की ईमेल सेंड कर देता है, तो घबराने वाली कोई बात नहीं है। और जैसा कि आप लोग जानते ही हैं दोस्तों कि सेफ ने 2020 जुलाई जिन लोगों की फाइलें लॉक हुई उन सब लोगों को जो है फर्स्ट सेकंड ईमेल सेंड कर दी है फिंगर्स की, ताकि वो लोग फिंगर्स की डेट उठा सकें। और दोस्तों अगस्त एंड तक ऑलमोस्ट डेट्स फुल हो चुकी हैं। अब जो नई डेट्स आएंगी वो सितंबर से स्टार्ट होंगी।
अगस्त, मिड ऑफ अगस्त या सितंबर से स्टार्ट होंगी। तो अगर अभी भी हमारे कोई भाई ऐसे हैं जिनको अभी तक डेट नहीं अवेलेबल हुई है, वो अभी भी इंतज़ार कर रहे हैं और <clears throat> उनकी जो फाइल है वो जुलाई 2020 या उससे पहले लॉक हुई है, वो तुरंत सेफ में कॉल करें और पूछें क्या प्रॉब्लम है। और दोस्तों, जैसा कि पहले ये था कि आप लोगों को 10 दिन के अंदर अंदर रिप्लाई करना होता है, अब ऐसा कुछ नहीं है। अगर किसी कारण से कोई 10 दिन में फिंगर्स की डेट नहीं उठा पाया तो आप जो है सेफ को अपनी रजिस्टर्ड ईमेल से कॉल करें और वो आपको जो है एक सेकंड चांस दे देगी। लैपटॉप और पीसी का इस्तेमाल किया करें दोस्तों, जैसा कि हमेशा अपनी वीडियो के अंदर कहता हूँ, फ़ोन के अंदर कई बार कोई प्रॉब्लम होने की वजह से, आउटडेट होने की वजह से, पुराना मॉडल होने की वजह से, वायरस होने की वजह से ईमेल्स जो है प्रॉपर ओपन नहीं करती हैं, आपको शो नहीं करेंगी, तो हमेशा लैपटॉप और पीसी का इस्तेमाल किया करें। तो दोस्तों, आज की जो वीडियो है ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि Portugal आने के लिए जब आप किसी ट्रैवल agent को या किसी कंपनी को कांटेक्ट करते हैं तो वो मुझे लग रहा है कि वो आप लोगों से कुछ झूठ बोल रही है। कि इस तरह की मुझे लग रहा है कि काफ़ी लोगों के अंदर ये परसेप्शन बनी हुई है या बन रही है कि Portugal के अंदर 6 से 12 महीने के अंदर फाइल लॉक करवाने के बाद आपको यहाँ की रेजिडेंसी मिल जाती है और Taxes जो हैं वो आपने सिर्फ 3 या 6 टैक्स भरने हैं और आपको जो है रेजिडेंसी मिल जाएगी। दोस्तों, ऐसा मैं इस वजह से कह रहा हूँ कि क्योंकि मुझे अक्सर कॉल्स आती हैं कि भाई हम Portugal आ रहे हैं या हमने यूरोप में आना है, फिर आगे Portugal में सेटल होना है, तो आप मेरी प्लीज़ मदद करिए भी मुझे डॉक्यूमेंट्स बनवाने हैं, कैसे बनते हैं, क्या क्या फॉर्मेलिटीज़ हैं, वो सारी आप मेरे बिहाफ पे कंप्लीट करें। तो दोस्तों, जैसा कि मैं हमेशा अपनी वीडियो में कहता हूँ कि मैं जो इन्फॉर्मेशन पास करता हूँ वो ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन होती है, मैं यहाँ वहाँ से सुन के नहीं पास करता। तो जो भी भाई हमें Portugal के लिए मुझे कांटेक्ट करते हैं, मैं सारी की सारी बात उन्हें पहले क्लियर करता हूं कि भाई इस समय अगर आप Portugal ट्रैवल कर रहे हैं और आप यहाँ सेटल होना चाहते हैं तो अपने माइंड में ये बात बिठा करके आएँ कि आपको आज के टाइम में 24 से 26 महीने लग जाएंगे TRC लेने में। यानी कि आज अगर आप फाइल लॉक करते हैं, फ़र्ज़ करिए आपने पहली फरवरी 2022 में फ़ाइल लॉक करी है, तो आप ये मान के चलिए कि मार्च या अप्रैल 2024 तक आप लोगों को जो है फिंगर्स होने के बाद TRC आपके हाथ में आएगी।
तो दोस्तों ये बड़ी हैरानी की बात है कि जब मुझे आ, कोई फ़ोन करके पूछते हैं और मैं उन लोगों से सच बताता हूँ, झूठ बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है दोस्तों, क्योंकि मैं किसी से झूठ बोल करके उसको मिसगाइड करके यहाँ पर ले आ और वो मेरे कहने पर यहाँ आ जाते हैं और यहाँ पर आकर के उन्हें पता लगता है कि भाई जो मुझसे बातें कही गई थी वैसा तो सच है ही नहीं। तो ये मुझे लग रहा है कि मेरे लिए सबसे बुरी बात होगी कि मैंने किसी की लाइफ ख़राब करी है झूठ बोल करके सिर्फ चार पैसे कमाने के लिए। उन लोगों को वो वो बातें कह दी जिससे वो इम्प्रेस हो जाएंगे और उन्हें लगेगा कि भाई ये तो बहुत ही आसान है, चलो मैं आप मुझे बता दीजिए कितने पैसे लगेंगे और मैं आपको पेमेंट कर दूंगा और आप लोग, मैं वहाँ आ जाऊंगा और आप मुझे TRC दिलवा दें। तो ये दोस्तों ये एक बड़ी हैरानी की बात भी है और थोड़ी हंसी की बात भी है कि मुझे एक भाई ने कॉल किया और उन्होंने मुझे पूछा कि भाई मैं आना चाहता हूँ, और मैंने उनको फिर जब सारा बताया कि भाई 22 से 26 महीने आप लगा करके चलिए, 27 भी हो सकते हैं, 25 भी हो सकते हैं, तो वो कहते हैं कि नहीं भाई आपको जानकारी मुझे लग रहा है नहीं है, आपको जो हमें जो कार्ड है वो तो 6 से 12 महीने में मिल जाता है, हमने बस आकर के 3 टैक्स भरने हैं जो लास्ट उन्होंने चेक करने होते हैं अपॉइंटमेंट से पहले, और वो जो है हमको रेजिडेंसी कार्ड इशू कर देंगे। और ये बात मुझे दोस्तों कई लोगों ने कही है, इसका मतलब उन लोगों को मिसगाइड किया जा रहा है, इस वजह से वो इस तरह की बातें कर रहे हैं। रियलिटी जो है वो कुछ और है, उन्हें जो बताया जा रहा है वो कुछ और है। तो इस वजह से दोस्तों फिर मैंने डिसाइड किया कि एक बार फिर से मैं डिटेल में आप लोगों को ये बात क्लियर करूं कि आज के टाइम के अंदर अगर आप लोग पुर्तगाल में सेटल होना चाहते हैं, अगर आप डे ज़ीरो यानी जिस दिन से आपने फाइल सबमिट करी है उस दिन से लेकर के आपके हाथ में TRC आने तक आपको 26 से 28 महीने, 24 से 26 28 महीने लग जाएंगे। ये आज का टाइम पीरियड है। हो सकता है कि जब कोरोना कम होगा, सेफ तेज़ी से काम करेगा तो ये टाइम पीरियड कम हो जाए, पर अभी जो ट्रेंड चल रहा है मैं उसी की बात आप लोगों से करूंगा। तो दोस्तों अगर आपको कोई ट्रैवल agent या आपका कोई फ्रेंड जो यहाँ पर TRC लेकर के बैठा है और वो आपको ये बातें कह रहा है या इस तरह के सपने दिखा रहा है कि भाई तू आजा जल्दी से, इतना खर्चा लगेगा और मैं तुझे 6 महीने 12 महीने में TRC दिलवा दूंगा, फिर तू ये कर तू वो कर, वो झूठ बोल रहा है दोस्तों आप लोगों से। ये रियलिटी नहीं है। अगर आप आना चाहते हैं तो ये अभी सही वक्त नहीं है। मैंने अपनी एक वीडियो के अंदर पहले भी आप लोगों से कहा था, अगर हो सके तो वो वीडियो ज़रूर देखें, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर करूंगा आप लोगों के अंदर। क्यों क्यों ये सही टाइम नहीं है पुर्तगाल आने का।
अगर आपके पास मौका है, आप शेंगेन वीज़ा ले सकते हैं तो उसे बचा के रखिए, अभी मत यूज़ करिए, कोरोना कम होने दीजिए, प्रोसेस को स्मूथ होने दीजिए, फिर आप ट्रैवल करें। और एक बार फिर दोस्तों मैं आपसे कह रहा हूँ कि छः से बारह महीने और दो चार पाँच टैक्स भरने के बाद आपको TRC नहीं मिलेगी। अगर आप इस तरह से करेंगे भी जा कर के तो पहली बात तो यह है कि आपकी जो फिंगर्स, जो फर्स्ट ईमेल है उसी को आने में आज के टाइम में सोलह से अठारह महीने लग रहे हैं। और जब आप फिंगर्स के लिए जाते हैं वहाँ आपने तीन चार दिन, तीन चार महीने, चार महीने, पाँच महीने काम किया है और जब से आप पुर्तगाल में आए हैं तो वो आपको वापस भेज देगा, कहेगा कि इतने टैक्स भर गए, फिर मेरे पास आप आएँ। तो दोस्तों ये मेरी जिम्मेदारी बनती है कि मैं आप लोगों से सच और सही इन्फॉर्मेशन शेयर करूं ताकि आप लोग यहाँ पर आकर के बिल्कुल भी परेशान या दुखी ना हो कि भाई हम जो सोच करके आए थे वैसा तो है ही नहीं, अब हम ना आगे जा पा रहे हैं या ना पीछे जा पा रहे हैं। तो इस तरह का सिनेरियो ना बने, इस वजह से मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर कोई इंसान या कोई ट्रैवल agent या travel company आपसे कह रही है कि हम आपको आठ दस बारह महीने में दिलवा देंगे तो वो नहीं हो सकता। ऐसा सिर्फ गोल्डन वीज़ा और डी सेवन वीज़ा के अंदर ही पॉसिबल है। उसके अलावा किसी वीज़ा के अंदर आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड इतनी जल्दी TRC नहीं मिलेगी। डी सेवन और गोल्डन वीज़ा के अंदर हम एलिजिबल नहीं होते हैं, उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा हम क्यों एलिजिबल नहीं होते हैं, ताकि आप लोगों को उस चीज़ की समझ लगे। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आप लोग इस इंफॉर्मेशन को अपने यारों दोस्तों में, फ्रेंड सर्कल में या जो आना चाहते हो उससे शेयर करें। प्लीज़ इंफॉर्मेशन पूरी लें कोई भी स्टेप पुर्तगाल के रिगार्डिंग उठाने से पहले, इससे पहले कि बहुत देर हो जाए और आपको बाद में पता चले कि मेरा वक्त और पैसा बहुत ज़्यादा ज़ाया हो चुका है और मुझसे जो कहा गया था वो वैसा नहीं है। तो इस वजह से दोस्तों आज मैं आप लोगों की एक बार फिर से ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि जानकारी पहले पूरी लें कि पुर्तगाल में कैसे सेटल होना है, क्या-क्या चैलेंजेस आपको फेस करने पड़ेंगे, क्या प्रॉब्लम्स आपको फेस करनी पड़ेंगी, ये सारा कुछ आप पहले जानें, इससे उसके बाद आप लोग ये डिसाइड करें कि मैंने पुर्तगाल अभी आना है या नहीं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। मिलेंगे अगली वीडियो के अंदर एक नई जानकारी के साथ। अगर आप लोगों के कोई सवाल हैं ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं पूरी कोशिश करूंगा उन उन सवालों के सही जवाब देने की। अगर आप मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हैं, जैसा कि मैंने शुरुआत में भी बताया, आप इंस्टाग्राम और मैसेंजर के थ्रू मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आप लोगों के सही सवालों के सही जवाब जो है मैं दे सकूं। और दोस्तों हमेशा हमें याद रखिए कि अपने सुग्रंथ सोशल का ऑनलाइन एक्सेस लें, जिसने आपके डॉक्यूमेंट्स बनाए हैं उसे बोलें कि मुझे एक्सेस दिलवाए। अगर वो नहीं दिलवा सकता मुझे कॉन्टैक्ट करें, मैं आपको दिलवा दूंगा। आप चेक करें कि आपके अकाउंट में चल क्या रहा है। तो मिलेंगे दोस्तों इसी तरह से अपना प्यार और आशीर्वाद मुझ पर बनाए रखें। मिलेंगे आप सब लोगों के साथ एक नई वीडियो, एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप सब लोगों का बार बार हार्दिक तौर से धन्यवाद।